ओम नाम है शिवाए रादे किष्णा दोस्तों सभी बड़ों को प्रणाम और छोटों को बहुत बहुत प्याद न्यूज इंडिया के खास कारिक्रम ग्रह नक्षत्र में आप सभी का स्वागत है दोस्तों विश्वास में वो शक्ती है जिससे उज़ूरी हुई दुनिया में भी ट्रकाश लाया जा सकता है विश्वास पत्थर को भगवान बना सकता है और एविश्वास भगवान के बनाए इंसान को पत्थर बना सकता है इसलिए दोस्तों विश्वास को बनाए रखें विश्वास से हम कुछ भी कर सकते हैं इसलिए के साथ आज हम बात करेंगे रतनों की दुनिया के बारे में पंचान की बारे में राशी फल की बारे में राशी फल की बारे में श्रावन मास के कुछ खास उपाएं और अंति में बात कर रहे हैं हम वास्तू टिप्स के बारे बारे बात करते हैं रत्नों की दुनिया की बारे में हम बात कर रहे हैं जहां तक हमने जाना कि रत्नों को हम इस लिए धारन करके चलते हैं क्योंकि हमारे ग्रहों के असूप जो असर है उनको हम खत्म कर सके हमारा भा तो लिजे आज हम बात करते हैं रहो के रत्रों गोमेद की हमेशा गोमेद के साथ में मानक, मूंगा, मौती और पुक्राज कभी धारण नहीं करना चाहिए। इनमें से कोई भी रत्रों गोमेद के साथ बिलकुल भी नहीं पहना चाहिए। और जिदि हम पहन भी लेते हैं तो हमारा कन्फ्यूजन बाढ़नी लगता है। एक अंजाना सा जो डर है वो हमेशा हमेरे जीवन में लगा रहता है। इन रत्रों के साइड इफेक्ट के कारण कमजोर व्यक्तियों पर तो बहुत पुरी ताक्तों का भी आसर होता है। क्योंकि ये ताक्ते उनके उपर हावी हो जाती है। पागलपन ये डिप्रेशन जैसे जो मांसिक बिमारिया हैं जो भी सब इधे के कारण होती है। इसलिए गोमेश के साथ में कुछ खास ये वाले जुगरे हैं उनको बिल्कुर भी नहीं पहनना चाहिए। और ये इस तरह के सिंड्रम्स अगरें पहन भी लेते हैं तो इनको तुर्ण परवा से उता देना चाहिए। तो दोस्तों आईए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है मंगलवार छे अगस दोजार उननीस आज शुक्रिपक्ष श्रावण मास विक्रम समब्स दोजार चीयंतर वर्ष अरितू है उसकी सश्ट्री जिती है जो की दोपहर को एक बच कर एकतीस मिनट तक रहेंगे। साथ याज सूर गवान प्रात है पांच बच कर एक क्यामन मिनट पर आ जाएंगे जो की शाम को साथ बच कर ग्यारा मिनट पर हम से विदा लेंगे और चंडर्मा ग्यारा बच कर सोले मिनट पर उदे हो जाएंगे। और आज चंद्रमा कन्याराशे में रहेंगे जो कि 11 बच कर एक मिनट तक कन्याराशे में ही रहेंगे उसके बाद इसका राशी परिवर्तन हो जाएगा दोस्तो आज हम बात करते हैं रहुकाल की रहुकाल आज के दिन तीन बच के बाउन मिनट से लेकर के पांच बच कर कतीस माड़ तक रहेगा और रहुकाल वह समय है जिसमें किसी भी प्रकारका को मांग लिकार या या यात्रसमब्द को शुबकार बिलकुल नहीं करना चाहिए इस समय को टाल करके ये काम आप करें अभी जीद मुरत की अभी जीद समय के अगर मात करते हैं तो बारा वज़कर पांच बनार से लेकर के और एक बच्जे तक का समय शुरेष्ट रहेगा और आज कर दिशा सुल रहेगा उत्तर दिशा और उत्तर दिशा में ये जाना भी पड़ जाया तो गुड़ खाकर कि आप अध्विश्य नहीं दोस्तों आज अच्छे तारिक और आज च्छे तारिक के जन्मे सभी जात्कों को जनम दिन की बहुत-बहुत बधाई इसे के साथ में आज के दिन जन्मे सभी व्यक्तियों का मुलांग छे आता है और यहीं नहीं जिनका जन्म छे तारिक को होता है पंदर तारिक को होता है यह चोईस तारिक को होता है इन सभी का मुलांग छे तारिक को ही रहता है और जिन लोगों का मुलांग छे होता है वो स कला प्रेमे होते हैं लोग इन लोगों में बड़ा ही गजब को एक आत्मिश्वास हमेशा बना लिता है और इसी आत्मिश्वास के कारण ये किसी भी परस्रती से ढख मगाते नहीं है आपको सुगंध यानि इत्र डियोस का विशेश शोक रहता है और आप अपनी बहत्वा कांशा के प्रती हमेशा कंभी रहते हैं छे मूलांक वाले शुक्र ग्रहे दोरा संचालित होता है इसलिए शुक्र ग्रहे का इन लोगों पर विशेश प्रभाव हमेशा बना रता है और अतीश शुक्र की वज़े से ये लोग बुराई में भी बहुत ज़्यादा सम्मिलित हो जाते है जैसे कि इस्तरी जट्री के प्रती इन में एक सहजी जुकाव उन में हो जाता है जिसकी वज़े से परिशानी इनको जहलने पड़ती है और यदि आप इस्तरी हैं तो पूर्षों की प्रती आपकी जल्ज़े से यहाँ बढ़ती चल जाती है लेकिन आप लोग दिल के कभी भी बुरे नहीं होते है खुशमसाज व्यक्ति होते है तो आज जन्मे सभी व्यक्तियों के वारे में हम तो यहीं कहेंगे कि आपकी हर राहा आसान हो हर राहा पे खुशिया हो और हर दिन आपका खूब सुरत रहे ऐसा ही आपका पूरा जिवन हो आपका सुखी जीवन रहे आपका भागी हमेशा बना रहे दिन दूनी राज चुबने आप तरकी करें यही है नियूज इंडिया और ग्रहे नक्षत्री की तरफ से आपको बहुत बहुत शुब कामना है आपको आज के जन्म दिन की बहुत बहुत मुबारक बात है तो दोस्तों हम बात करते हैं आज की राशी फलकी है कैसा रहेगा आज आपका दिन क्या कहते है। क्या रहेगा आपका लखी नममर और किस रंग के कप्ड़े पहनने से आपको उर्जवान अपने आपको आप मैहसस करेंगा और कोन से उपाय गए करने से आपका दिन स्ट्रेश जाने वाला है. तो लीजी हम बात करते हैं सबसे फ़रला है मेश रशी की. आज आपका काम मन के मताबिक होने वाले हैं. और मित्रों के साथ दो किसी खास वीशे पर भी आप बात्रीट कर सकते हैं, इसको ले करके आपको फाइदा भी होगा. किसी भी को काम को करने में आपका मन को आज आप अधीक लगाना पड़ेगा और दामकदते जीवन आज आपका बहुत भी मदूर रहेगा आपको कुछ अच्छे अफसर भी मिल सकते हैं जिससे आप खुद को शांत बना है रखेंगे और कई तरह की अनुभव भी आज आपको मिल सकते हैं को रच्तनात्मा कार या आपके दिमाग में भी आ सकता है कारोपार में आज आपको सफलता मिल सकती है यदि आपके लगी नमबर की बात करते हैं तो और रहेगा आठ नमबर और आपका लकी रंग रहेगा लाल रंग, इसलिए लाल रंग से समझेज़ आपको कपड़ा पहने या रुमाल अपने साथ में रखे, उपाय के तोर पे आपको क्या करता है, लक्षमी जी के सामने घी का दिपक जलाएं, आज आपके धन में सवर्द्भी होगी दिन भी अच् करेंगे, और आप जिस काम को करेंगे, उसको समय से पहले पूरा करने का पूरा पूरा भरपूर ट्यास आप करेंगे, इस राशी से जुड़ेवे जितने भी जो इंजिनियर और टैक्टिकल लोग हैं, उनको अपने अनुभव का सही सही ज्यान आज होने वाला है, और किसी मामलू पर आद बाचीत हो सकती है, और सोचे हुए सभी कारे समय पर पूरे होने वाले हैं, आज आपके आत्मिश्वास में बढ़ोतरी होती हुए दिख रही है, और आज आपका दिन स्ट्रेश्ट जाएगा इसलिए क्योंकि आपका लग्की नमबर है आज, दो नमबर और सफेद रंग आज आपके लिए स्ट्रेश्ट रहेगा, इसके सफेद रंग से समदी कुछ कपड़े या करुमाल अपने साथ में हुश रही है, अब बात करते हैं उपाय की आज के दिन आपको उपाय क्या करने चाहिए, आज के दिन कन्या के पैर छुकर के उनका आशिरवा होगा और रुका हुआ काम फिर से आपका शुरू हो सकता है, वायदा तो होई ही सकता है, और साथ में जितने भी जो टेक्निकर लोग हैं, कंपिट से जो रोग हैं, छात रहें, उनके लिए भी आज का दिन बहतर जाने वाला है, आज के दिन आप जितनी महनत करेंगे, उतन अच्छा आपको आप महसूस भी करेंगे, यदि आपके लखी नमर की बात करते हैं, तो लखी नमर रहेगा तीन नमर और लखी रंग आपके लिए रहेगा हरा रंग, इसलिए हरी रंग से समंदी तो आपके कपड़ा पहने, शोट पहने या कोई खास हुरमाल अपने साथ म करना है, आज गाए को आप रोटी खिलाएं, आपके रिष्ट तो मज़र होंगई, समझ शाय भी आज दिन आपके खत्म है, लीज़े में बात करते हैं, करक राश्री की, आज आपका दिन जो सामान ने रहने वाला है, अधिकारियों के साथ, आज आपने आपको वेवार में से आपके भुष्ष्रे में होने वाली योजराओं में काफी फायदा मन आपके रहेगा, देन बर के कामों से आज आज आप कुछ वेश्ट रह सकते हैं, फाल्टू की जो विवाद है, वो आपके सामने आएंगे, उन से आज आज आप बच के निकलेंगे, तो काफी लीजे हम बात करते हैं, सिंग राशी, आज आपका दिन ठीक ठाक सामाने रहेगा, इस राशी के जितने भी जो ठात रहें, उनको कड़ी मेहनत की सक्त आउशकता है, किसी भी काम को शुरुआत करने से पहले, जीवन साती के राय बहुत ज़्यादा जरूरी हो सकती है, कोई नए दोस्त आपका बन सकता है, किसी कटीन परिस्ति में आप कुछ लोगों से मदद भी बिन सकती है, यह दिया हम बात करते हैं, आज के आपके लखे नंबर की तो रहेगा, पांच नंबर और आस्मानी रंग आपके लिए आज के दिन शुब रहीगा, और आपका उप परिवार के साथ किसी धार्वेक इस्तल पर भगवान के दर्शन करने के लिए आप जा सकते हैं, आफिस में किसी काम को लेकर के आज आज आपकी तारीफ होने वाली है, और इस राशी के जितने भी जो विवाहित लोग हैं, उनका दिन पी आज अच्छा जाने वाला है, आज आज आपको पूरा पूरा सहयोग मिलेगा और परिवार के साथ बेहतर समय आज आज आप किताएंगे, आपका जो लग्य नमर रहेगा, वो रहेगा आठ नमर लाल रंग आपके लिए बिल्कुल शुग रहेगा, उपाय के तोल पर आगो क्या करना है, आज के दिन आप को अर्मान चालीसा का पार्ट करना है, आपका दिन फिल्कुल मंगल में रहेगा, तो दोस्तों ये तो थी अब तक की छे राश्यों की बारे में, अब हम बात करते हैं आगे की छे राश्यों की बारे में, उससे पहले हम बात करते हैं शीव जी को प्रसन्न करने वाली, उनस और साथ ही यदि शीवलिंग परम केसर चलाते हैं तो आपके सो भाग्य में ब्रद्धी होगी, आपके भाग्य होजे होगे, यदि चीनी से शीवलिंग का अगर आप विशे करते हैं, तो सुख और वैभाव की आपको प्राप्ती होती है, धरीद्रता भी दूर होती है, भाग तो विशेस आपको उनके रिजल्ट देखने को मिलते हैं, साथ ही हम आप लोगों को बता रहे थे, कि भगवान महादेव से सुने, इन से समधित कुछ अंसुने रहस से, अंसुनी बाते हम आपको बता रहे थे, जिसमें से कि यदि हम शीवजी के नाम की अगर बात करते हैं तो जो शीवजी के गले में जो नाक लिप्टा हुआ है, उनका नाम वासुकी है, और वासुकी के बड़ा भाई जो है, उसी का नाम शेशनाग है, जिसके उपर भगवान घिश्ण लिटे वे हैं, यदि भगवान शीवजी के अरधांग ने कि अगर बात करते हैं, तो कुछ भगवान शीव से जुड़े वे कुछ ऐसी बाते हैं, जिनकी बारे में आप नहीं जाएं, लीजे हम बात करते हैं, आगे की छह राशी के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम लेते हैं, तुला राशी के बारे में, आज आपका दिन अनकूल रहने वाला है, और इस रा पहले से सामान दाने वाली है और जो चात रहें उनको आज अधिक मेहनत करने की आउशकता है सारे काम अपने इच्छा के अनुसार होने में भी पारिशानी आ सकती है और अपने भविश्य को बहतर बनानी के लिए कुछ नए कदम आप उठा सकते हैं किसी काम में अनुमान से ज़्यादा भी आपको मेहनत करनी पड़ सकती है यदि आपके लकी नमबर की बात करते हैं तो रहेगा दो नमबर और पिंग कलर आज के दिन आपके लिए शुब रहेगा आज आपको उपाय के तोर पर क्या करना है मा दुरुगा को लाल चुनरी उडानी है साथ में भोग उनके उपर चलाना है मंत्र की जाप करना है आपके सुख सम्रद्धी में व्रद्धी अवश्यों है यदि हम आगे की बात करते हैं वरशिक राशी की बात करते हैं तो आज का दिन पहले की अपिक्षा में अच्छा जाने वाला है आज आफिस में बड़े अधिकारियों के साथ में आपका सहीयोग आपको मिल सकता है आमदने में इदाफा होने के काफी अच्छे नजर आसा जो है वाद आए हैं पूरे दिन खुद को तरोताजा आप रख सकते हैं और राशी से जुड़े जो राजितिक के लोग हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही विशेज जाने वाला है घर परिवार का वातवरण शांती दायक रहेगा और आध्यात मित्ता के हिसाब से आपका जो दिन उबहुत विशेज जाने वाला है जीवन साती के साथ में कहीं आप भार घुमने की यात्रा का आगाज आपको योजना आप बना सकते हैं यदि आपके लकी नमबर की बात करते हैं तो लकी नमबर रहेगा चार नमबर लकी रंग आज रहेगा आपका लाल रंग उपाय की तोर पे आपको क्या करना है जरूरत मंद को वस्तरदान करें जीवन में सभी परिशाने दूर होगी और लोगों का सहयोग आज आपको देखने को मिलेगा लीजे हम बात करते हैं धनुर राशी की आज आपका दिन आपके लिए पर कुछ फैवरिबल है और आज आप परिवार वालों के साथ में कहीं अच्छा दिन अच्छा भैटा समझ होया आप बिदा सकते हैं इस राशी के जुड़ेवे लोग जो मार्केटिंग से जुड़ेवे हैं उन्हें आज नए चीज़ें देखने को मिलेगी और तरक्की के सुने रे उसर को मौके जो हैं उनको जरूर मिलेगी किसी बड़े बज़र्ग की मदद से भी आज आपके मन में रहत महसूस होती हो दिख रही है और कार शेतर में चुनोतियों का आप सामना कर देंगे आपका जो खुशनुमा वेवार है वो आपके घर में रोनक का माहूल बना सकता है और करियर में नए आयाम आप स्थापित करेंगे आर्थिक माहलों में लावावाद को मिलेगा यजि आपके लकी नंबर की बात करते हैं तो और रहीगा पांस नंबर पीला रंग आज आपके लिए शुब रहीगा आज के दिन आपको उपाय की तोर पे क्या कर दा है माता पिता काशिरवाद लें आपकी सभी काम आवश्य कुरें तो आई आप हम बात करते हैं मकर राशी की आज आपका दिन मिला जुला रहेगा और कोट कचेरी के कामों में तो कुछ अर्चने जरूर आ सकती है आप थोड़ी जो धकान है वो आप महसूस कर सकते हैं और जिस कारी की करने के लिए आप सोचेंगे उसको आप आवश्य पूरा करेंगे पॉजिटिव नजरिया जो काम है वो आज अच्छे से आप उसको निटा सकते हैं काम काज की अधिता सिहत पर कुछ असर डाल सकते हैं आफिस पे जो आपके सीनियर्स हैं वो आज आपकी हेल्प कर सकते हैं किसी रिष्तेदार के आने की खुशी से घर का बाहूल बिलकुल बदल सकता है आज आपका लखी नमबर रहेगा आट नमबर और लाल धन आज आज आपके लिए शुगर होईगा उपाय के तोर के आपको क्या करना है हनुमान जी को आप बूंदी का लड्डू चड़ाएं उनके आप मंत्रो चार्ण करें हनुमान चालिसा का पाठ करें इससे आपका स्वास्त आज बहतर होने वाला है लीजे हम बात करते हैं कुम राशी की आज आपका दिन शानदार रहने वाला है और लोगा का विश्वास आप पर आज बना रहेगा इस राशी से जुड़ेवे जो भी हाई प्रोफाइल जो लोग हैं बड़ी एजूकेशन पाने वाले जो लोग हैं आज उनकी जो खुआईश आज के दिन पूरी होने वाली है बच्चों की तरफ से आज आपको खुश खबरे भी मिल सकती है और गर का माहौल खुश नुमा बन सकता है दामपत जीवर में जो आपसी समझ जिस से है वहाँ उत्तम रहने वाला है और नियमित काम काज में आज आज आपका मन लगेगा रोज मर्रा के जो कारे हैं उसमें नए लोगों की मुलाकात आपके वहुश से समझ जिए आपको कभी लाबधायक सिद्ध आज आज आपके लिए हो सकती है यदि लकी नंबर की बात करते हैं तो रहेगा एक नंबर और लकी रंग आज आपके लिए रहेगा सफेद रहुश उपाय के तुर पर क्या करना है ओम नमश्यवाई मंतर काप कम सिर्फ ग्यारा बार या एक सो आट बार मंतर का जाप करें धन लाप के अफसर जरू गए लीजे हों अंतर में बात करते हैं मीन राशी की आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है और इस राशी से जुड़े वे जितने वी जनोकरी पेशा के लोग हैं उनके लिए भी आज अच्छे नए आफर आ सकते हैं घर में खुशी का माहूल रहेगा और संतान पक्ष की तरफ से भी आज आज आपको अच्छी ख़बर मिल सकते हैं आप अपनी बहतर सोच से हालात को समालने में बिलकुत सफ़र रहने हैं और जीवन साथी के साथ में आज आपका तालमेल बहुत ही अच्छा जाने वर है स्वास की दरश्टी से यदि आज कर दिना कर देखते हैं तो आपके लिए सामान ने रहेगा इसलिए आज आज आप कोई भी काम को जादी करते हैं तो अपनी पूरी प्लानी के साथ में आपके लिए आज आपके लिए शुब अंक रहेगा नो नमबर और अच्छा जो शुब रंग है वो आपके लिए रहेगा औरेंज कलर उपाया के तोर पर क्या करना है कहाना जी को मिश्री का भोग लगा हैं दोस्तों के साथ और अपने सह कर्मियों के साथ आपके समद्ध बहतर होने वाले हैं तो दोस्तों ये तो थी अब तक की बारा राश्यों के बारे में लीजिए अब हम बात करते हैं अन्तिमें अंदर वास्तों की कुछ खास ट्रिप्स के बारे में, दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि घर को बनाते समये, वास्तों का विशेश ध्यान रखना बहुत आउशक है, खासा उसे कौन सी दिशा में क्या हम को करना चाहिए, इसका विशेश ध्यान हमारे लिए बहुत जगा आउशक है, यह दिया मोटा मोटी अकर किसी चीज़ को वास्तू की बात करते हैं तो विश्यस ध्यान लखने वाली बात यह है जो स्विश्यस दिशाएं जो किलाती है वो पूरर दिशा की किलाती है या फिर उत्तर दिशा की किलाती है साथ मम को ये भी ध्यान एकना चाहिए कि हमारे घर के जो चारो कोने हैं और इसके अलावा पांचवा यानिकी ड्रमिस्तान वो हमेशा शुद और पवित्र रहना चाहिए इन में किसी भी प्रकार की कोई गंदी वस्तुई कठी या कोई गटर वातरू ये बिल्कुल बिरही ही होने चाहिए इसके अलावा हमारा जो इशान कोन है वहाँ पर आप कोशीश करने या इशान कोन की तरफ या पूरव की तरफ देखता हुआ हमेशा आप अपने पूजा की स्थान को आप रखे नेड़त कोन जो बिल्कुल अंत में है जो पश्चिम दक्षिन का जो कोना है उसको हमेशा मुचा और अगर आप भारी रखेंगे तो या आपकी सेहत से जुड़ावर रहेगा आपके सेहत के लिए आपकी भुश्य के लिए हमेशा फायदे मन रहेगा इसके लावा वाईव कॉन की अकरम बात करते हैं तो यदि हम गैस्टों के लिए कोई भी अकरम रूम की अकरम बात करते हैं तो वाईव कॉन में हमेशा हमको रखना चाहिए यदि घर में किसी की तवियत खराब हो जाती है तो उनको भी हमेशा वाई कौन मेही सुर्णा चाहिए, ताकि उनकी तबियत ठीक हो जाती है। खासतो प्रज़ुषी यदि किसी का अंतिसम्माय करा रहा हो तो उनको भी वाई कौन मेही लगक करके उनका elétा करना चाहिए। उस कंडिशन में यह तो बिलकुल ठीक हो चकते हैं या फिर उनकी इच्छा पूर्थी आने के सौभश को लिए तो दोस्तों यह थी वास्तो की कुछ खास टिफस आज हमने जाना पंचांग के बारे में रतनों के बारे में और सावन की कुछ खास टिफस और अंत में वास्तो बारे में आप यहीं बजालेते हैं गोके नमस्कार राज़किश्णा